नमस्कार दोस्तों, Railway एस्पिरेंट्स का दिल तो खिलौना हो गया, जो आता है खिलकर चला जाता है। फेक नोटिफिकेशन की मानो बाहर सी आ गई है। अक्टूबर 2023 में ALP टेक्नीशियन का फेक नोटिफिकेशन आया, खूब वायरल हुआ। उसके बाद Railway Group D का आया, वो भी खूब वायरल हुआ। उसके बाद आया RPF का रिक्रूटमेंट प्रोसीजर वाला रेलवे बोर्ड का लेटर, जिसे लोगों ने RPF का नोटिफिकेशन समझ के खूब वायरल किया कि कांस्टेबल की मात्र 2000 पोस्ट है और एसआई की 250 पोस्ट है, जबकि रिक्रूटमेंट प्रोसीजर वाला पीडीएफ 2 जनवरी का वायरल हुआ था, अब तक नोटिफिकेशन नहीं आया। बैक टू बैक तीन झटके Railway एस्पिरेंट्स ने देखे हैं, उनके मन से खूब खेला गया। अब मार्केट में नया एक न्यूज़पेपर का कटिंग वायरल हो रहा है, यूट्यूब पे पूरा छाया हुआ है। दोस्तों ये जो मामला है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर का है, जो वीक का एक आता है, 20 जनवरी से 26 जनवरी उसके एक पेज पर ALP का नोटिफिकेशन छपा है और उस नोटिफिकेशन में ALP के 5696 पद मात्र भरे जाएंगे, ऐसा करके उसमें पूरा प्रोसीजर लिखा हुआ है। इसे देखकर जो मेरे भाई ALP की तैयारी करने वाले थे उनका दिमाग ही घूम गया, यार इतने कम पोस्ट हैं, कैसे सिलेक्शन होगा, कॉम्पिटिशन इतना हाई हो जाएगा। छह साल वेट करने के बाद मात्र 5600 पदों पर भर्ती ले रही है, ये तो ऊंट के मुंह में जीरा वाली बात हो गई है। दोस्तों इस न्यूज़ को देखकर आप लोगों के मन में बहुत सारे सवाल आए होंगे। सवाल नंबर एक, क्या यह Railway ALP का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है? तो दोस्तों इसका जवाब है, जब तक Railway की आधिकारिक वेबसाइट जो आरआरबी है उस पर कोई ऑफिशियल नोटिस ना आ जाए तब तक किसी भी बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। आप लोगों को भी पता है इतने सारे गलत नोटिफिकेशन इससे पहले आए हैं, तो किसी भी बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको नकारा भी नहीं जा सकता क्योंकि यह एक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर का कटिंग है। कोई भी न्यूज़पेपर वाला इतनी बड़ी गलती नहीं करेगा और किसी बच्चों के साथ नहीं खेलेगा। मानकर चलते हैं कि यह नोटिफिकेशन सही हो सकता है, लेकिन आने वाले थोड़े दिनों तक आप लोगों को धीरज रखना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा किसी भी निर्णय पर पहुंचने से पहले। और दूसरा सवाल आप लोगों के मन में उठा, क्या मात्र 5696 पदों पर ही भर्ती ली जाएगी, केवल इतने ही पद आएंगे आने वाले वैकेंसी पर? अगर इस नोटिफिकेशन को सही मान भी लिया जाए तो यह वैकेंसी लगभग छह सालों बाद आ रही है और छह साल पहले जो वैकेंसी आई थी 2018 वाली, Assistant loco pilot के कुल सत्रह हजार छह सौ तिहत्तर पद थे। उसी अनुमान के तहत सभी यूट्यूब चैनल वालों ने आप लोगों को बोला भाई बीस हजार से अधिक पद आएंगे, बीस हजार से अधिक पद आएंगे। पर्सनली मेरा भी अनुमान था कि दस हजार से पंद्रह हजार के बीच आने चाहिए, बीस हजार से अधिक तो मैंने कभी नहीं सोचा था। अब आप लोगों को मैं बताता हूं इतनी कम वैकेंसी आने के एक सबसे बड़ा कारण है जीडीसी सन 2019-20 और सन 2023। मानो ना मानो इसका सबसे बड़ा फैक्टर है जीडीसी, क्योंकि रेलवे बोर्ड का एक लेटर आया था सन 2023 में जिसमें 25% कोटा जो है जीडीसी को दे दिया गया था डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से। अगर अभी वाले नोटिफिकेशन को सही मानकर और जीडीसी की जितने पद हैं उनको जोड़ दिया जाए तो लगभग 11,200 से अधिक पद वैकेंट होते हैं। लेकिन मानो ना मानो जीडीसी ने संभावित पदों की संख्या कम की है, ये तो बात है। अब आप लोगों का तीसरा सबसे बड़ा सवाल कि आने वाला जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होगा क्या उसमें क्या एज में और छूट मिलेगी क्या? आप लोगों को मैं बता दूं सन 18 में जो वैकेंसी आई थी उसमें ALP की एज जो क्राइटेरिया था वो 18 से 28 साल था। इस बार जो नोटिफिकेशन वायरल हो रहा है उसमें एज जो 18 से 30 साल दिया, मतलब दो अतिरिक्त साल की छूट दी गई है। ओबीसी वालों को 33 साल और एसटी एससी वालों को 35 साल, तो इसमें छूट हो ही जाता है। मेरे हिसाब से अब इससे अधिक छूट आप लोगों को नहीं देखने मिलेगी। अपकमिंग नोटिफिकेशन 18 से 30 साल के स्टूडेंट ही फॉर्म भर सकेंगे आने वाले ऑफिशियल नोटिफिकेशन। अब पांचवा सबसे बड़ा सवाल कि अगर वैकेंसी आ जाती है तो एग्जाम कितने दिनों में ले लिया जाएगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं, सन 2018 में जो ALP का नोटिफिकेशन आया था, ALP का नोटिफिकेशन फरवरी 2018 का था, मार्च 2018 तक फॉर्म फिलअप किए गए और उसका एग्जाम जो है छः महीने बाद ले लिया गया था। तो मान के चलिए आपको सीबीटी वन का एग्जाम के लिए मात्र छः महीनों का समय मिलेगा। उसी के अनुसार आप लोगों को तैयारी करनी पड़ेगी। पूरा आधा साल रहेगा आपके पास तैयारी करने के लिए। मैंने हर बार हर वीडियो में बोला है, जैसे ही पता चले तो पढ़ रहे हैं वो तो बहुत ही अच्छी मजबूत पोजीशन में होंगे, लेकिन वैसे लोगों को बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी जो एग्जाम का डेट आने पर पढ़ाई करना स्टार्ट करते हैं। तो मेरा आप लोगों के लिए एडवाइस होगा, अभी इसी पेपर कटिंग को सही मानकर पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। मन में डर रहेगा तो और अधिक पढ़ाई होगी। तो दोस्तों आप लोगों के लिए एक ही संदेश है, कुछ भी कहने और करने से पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने का वेट कर लीजिए, उसके बाद देखेंगे क्या करना है। मिलते हैं part 2 में, तब तक ध्यान रखिएगा, बाय बाय।